असलाम उलेकूम एक्सपोजित के साथ मैं हूँ मदीहाइकपाल नाजरिन भारत अपनी हटधर्मी से बास ना सका और एक बार फिर सापित कर दिया कि वो खित्ते में अमन का ख्वाहिश्वन ही नहीं इसलिए तो भारत ने एक्वाम मतहिदा के सेकेर्टरी जरनल आंटियो गोईटरस के जानर से मसला कश्मीर पर सालसी की पेशकश को मुस्तरद करते हुए कहा है कि तीसरे फरीक के सालसी की कोई गुंजाइश नहीं आंटोनियो गोईटरस ने ये पेशकश एक रोज कबल इसलामबाद वे वजीर खारज़ा शाह मेहमूद कुरेशी के साथ मुझतर का प्रेस कानफरंस करते हुए की थी और एकमाम मुतहिदा के सरबरा ने सलामती काउंसल की करारदादों का एहतराम करते हुए तनाज़ कश्मीर के हल का मुतालबा किया था उन्होंने सालिस की हैसियत से अपने करदार की पेशकश की और कहा था कि इस मकसद के लिए उनकी अच्छे दिफातर इस्तमाल किये जा सकते हैं पाकिस्तान और भारत के तालुकात पर तबारला ख्याल करते हुए उन्होंने फौजी और जुबानी कश्रीदगी को कम करने की जरूरत पर जोर भी दिया था उनका कहना था कि जम्हों कश्मीर में इनसानी हुकूक और आजादी के मकमल एतराम की जरूरत के लिए एक और आहम पहलू ये है कि लोगों को आजादाना तहरीक चलानी चाहिए जैसा कि पाकिस्तान में है मुझे अमीद है कि ये काम दूसरी तरह भारत में भी हाजल होगा मैंने इसी सुरते हाल पर अपने अच्छे दिफादर की पेशकर्श की है और हमारा मौकिफ ये है कि सलामती काउंसल की करारदादों पर अमल दरामत किया जाए एक کوام متحدा के सरबरा ने मजीद ये मी कहा कि सफारतकारी और बातचीट ही वो वह वसीला है जो एक कवाम متحدा के मैंसा की मताबक और सलामती काउंसल की करारदादों के मताबक हल और अमन के इस तेहकام की जबान देता है लेकिन भारत ने एक बार फिर अमन की जाने बढ़ाए गए हाग को जटत दिया भारत की वजारत अमूर कारजा के तर्जमान रवेश कुमार ने दावा किया कि जम्मू कश्मीर के मसले पे जिसको तब जो देने की जरूरत है वो गैर कानूनी और जबर्दस्ती पाकिस्तान के जरे कबजा अलाकों को चुड़ाने का है मजीद अमूर अगर कोई है तो दो तरफा बहस की जाए तीसरे फरीकी सालसी का कोई किरदार या गुंजाश नहीं है ये पहला मौका नहीं जब भारत ने तनाज़ कस्मीर पर सालसी की पेशकश को मस्तरत कर दिया जुलाई 2019 में अमरीकी सदर डॉनल्ड ट्रम्प ने सक्तर साला पुराने तनाज़ को हल करने के लिए भारत और पाकिस्तान के दर्मयान सालसी करने पर आमाद की जाहर की थी और इस पेशकश को अमरीका ने दोराया भी था ताहम भारत ने इससे मुस्तरत कर दिया सिर्फ यही नहीं भारत तुर्क सदर रजब तययब उर्यदवान की भारती मक्बूजा कश्मीर के عوام کی غیر متزلزل حمایت کے بیان پر بھی تل ملا گیا تھا اور بھارت نے رد عمل دیتے ہوئے ترکی کو کہا تھا کہ وہ بھارت کی اندرونی معاملات میں بداخلت نہ کریں بھارت کی ہٹ درمی کوئی نئی بات نہیں کیونکہ مودی سرکار شدت پسند تنظیم RSS کے نظریے پر چل رہی ہے جس سے خطے میں عام تو قائم ہوگا نہیں البتہ بہت جلد بھارت تباہی کے دھانے پر پہنچ جائے گا اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں کومنٹ کریں اور شیئر بھی کریں خبروں کی تیز تر اپ ڈیٹ کے لیے ایکسپوزٹ کو سبسکرائب کریں